हेलो, स्वागत है आपका फ्री जीके के चैनल पे। मेरा नाम है किरण भावर। आज के इस वीडियो में हम करंट अफेयर से कवर करेंगे महत्वपूर्ण नियुक्तियां। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके आने वाले एग्जाम के लिए, वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। आज के इस वीडियो में हमने 60 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज कवर किए हैं। लास्ट में क्वेश्चन आप सभी लोगों से पूछा है जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। रिविजन करने के लिए आपको इसका पीडीएफ मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप इजिली डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री बने हैं? करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें से? ऑप्शन डी वाला, ऋषि सुनक। आप देख सकते हैं यहाँ पर फोटो में हमने यहाँ पर सारे क्वेश्चन के आंसर में फोटो का भी यूज़ किया है ताकि आपको फोटो से भी याद हो जाए। वर्तमान समय में ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? ऋषि सुनक बने हैं। यह भारतीय मूल के व्यक्ति हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत देश की भारत देश की नई राष्ट्रपति कौन बनी है? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें से? ऑप्शन ए वाला, द्रौपदी मुर्मू। यह भारत देश की नई राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत देश के नए उपराष्ट्रपति कौन बने हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें से? ऑप्शन डी करेक्ट है, जगदीप धनखड़। देख सकते हैं आप यहाँ पर जगदीप धनखड़ ये भारत देश के नए उपराष्ट्रपति बने हैं। राष्ट्रपति कौन बनी है? द्रौपदी मुर्मू बनी है। और उपराष्ट्रपति कौन बने हैं? जगदीप धनखड़ बने हैं। और प्रधानमंत्री कौन है? श्री नरेंद्र मोदी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? पहले उदय उमेश ललित थे, इनकी जगह पर अब बने हैं D Y Chandrachud. Correct answer होगा ऑप्शन सी वाला, डी वाई चंद्रचूड़ सर्वोच्च न्यायालय के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के नए महान्यायवादी कौन बने हैं? बताइए देश के नए महान्यायवादी कौन बने हैं? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, आर वेंकट रमणी। आर वेंकट रमणी देश के नए महान्यायवादी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा के नए सभापति कौन बने हैं? राज्यसभा के नए सभापति कौन बने हैं? जगदीप धनखड़ बने हैं। जो देश के उपराष्ट्रपति होते हैं वही राज्यसभा के सभापति के रूप में कार्य करते हैं। तो जगदीप धनखड़ ये राज्यसभा के नए सभापति बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार एग्जाम में आ चुका है। देखिए देश के नए मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? राजीव कुमार है। इनका नाम है राजीव कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के नए चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? देश के नए चुनाव आयुक्त बने हैं राजीव कुमार। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, राजीव कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के नए उप चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? देखिए यहाँ से तीन तरह के क्वेश्चन बनते हैं। मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, चुनाव आयुक्त कौन है और उप चुनाव आयुक्त कौन है। उप चुनाव आयुक्त कौन बने हैं? नए अजय भादु बने हैं। नवंबर 2022 तक का न्यू अपडेट है, ये नए व्यक्ति बने हैं। उप चुनाव आयुक्त अजय भादु बने हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कौन बने हैं? ये क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कौन है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, गिरीश चंद्र मुर्मू। इनका नाम है गिरीश चंद्र मुर्मू। ये नए नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भारत देश के नए महालेखा नियंत्रक कौन बने हैं? देश के नए महालेखा नियंत्रक कौन बने हैं? भारती दास बनी है। कौन बनी है? भारती दास बनी है। यह भारत देश की नई महालेखा नियंत्रक है। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक अलग होता है और महालेखा नियंत्रक अलग होते हैं। ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को पहले भी समझा चुकी हूँ। मैंने पूरा भारतीय संविधान आप लोगों को पढ़ाया है, प्लेलिस्ट बनी हुई अलग से। जितने भी ये वर्ड्स जो आपको नज़र आ रहे हैं, राष्ट्रपति कौन है, उपराष्ट्रपति, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, उपचुनाव आयुक्त, ये कौन है, कैसे इनको बनाया जाता है, इनका क्या कार्य है, ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को भारतीय संविधान में पढ़ा दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में देश के सर्वोच्च सेनापति कौन है? देश के सर्वोच्च सेनापति कौन है? द्रौपदी मुर्मू है। भारत देश की राष्ट्रपति भी यही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत देश के नए सीडीएस कौन बने हैं? भारत देश के नए सीडीएस कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, अनिल चौहान बने हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनके पहले बिपिन रावत थे, अब कौन बने हैं? अनिल चौहान बने हैं। ये पद काफी समय से खाली था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री के नए सलाहकार कौन बने हैं? प्रधानमंत्री के नए सलाहकार बने हैं तरुण कपूर। आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, तरुण कपूर नाम है इनका, ये प्रधानमंत्री के नए सलाहकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में नए विदेश सचिव कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, विनय मोहन क्वात्रा। विनय मोहन क्वात्रा ये वर्तमान समय में नए विदेश सचिव बने हैं, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हाल ही में तरुण बजाज के स्थान पर भारत के नए राजस्व सचिव कौन बने हैं? पहले तरुण बजाज हुआ करते थे, अब कौन है राजस्व सचिव? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, संजय मल्होत्रा। इनका नाम है संजय मल्होत्रा, ये वर्तमान समय में राजस्व सचिव हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भारत सरकार द्वारा किसे नया रक्षा सचिव नामित किया गया है? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, गिरिधर अरमाने। गिरिधर अरमाने भारत सरकार द्वारा नए रक्षा सचिव नामित किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, अनंत नागेश्वरन। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अनंत नागेश्वरन देश के नए मुख्य आर्थिक सलाहकार बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार कौन बने हैं? बताइए आंसर क्या हो सकता है इसमें से? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, अजय कुमार सुद। अजय कुमार सुद भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार बने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। वर्तमान समय में इंटेलिजेंस ब्यूरो के निदेशक कौन हैं?
करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें से? करेक्ट आंसर ऑप्शन बी वाला, तपन कुमार डेका। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। वर्तमान समय में इंटेलिजेंस ब्यूरो के निदेशक कौन बने हैं? तपन कुमार डेका बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान समय में रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के नए प्रमुख कौन बने हैं? इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए वाला, सामंत कुमार गोयल। सामंत कुमार गोयल बने हैं रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के नए प्रमुख। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, दिनकर गुप्ता। दिनकर गुप्ता नाम है इनका। ये वर्तमान समय में एनआईए के नए महानिदेशक बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सशस्त्र सीमा बल के नए महानिदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, S L Thaosen. S L Thaosen ये सशस्त्र सीमा बल के नए महानिदेशक बने हैं। साथ में सीआरपीएफ के भी महानिदेशक हैं। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल के भी ये महानिदेशक हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नए महानिदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें से? ऑप्शन बी वाला, शीलवर्धन सिंह। शीलवर्धन सिंह केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के नए महानिदेशक बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल के नए महानिदेशक कौन बने हैं? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? नए बने हैं, नाम है इनका मृणालिनी श्रीवास्तव। याद रखिएगा, मृणालिनी श्रीवास्तव राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल के नए महानिदेशक बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेलवे सुरक्षा बल सेवा के नए महानिदेशक कौन हैं? आरपीएसएफ के नए महानिदेशक कौन है? संजय चंदर है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने हैं? परमेश्वरन अय्यर बने हैं। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी वाला। इनका नाम है परमेश्वरन अय्यर। नीति आयोग के नए सीईओ हैं। नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। और उपाध्यक्ष कौन है? सुमन कुमार बैरी हैं। वो भी नए बने हैं, सुमन कुमार बैरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संघ लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, डॉक्टर मनोज सोनी। डॉक्टर मनोज सोनी बने हैं संघ लोक सेवा आयोग के नए अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर ऑप्शन सी वाला, अरुण कुमार मिश्रा। अरुण कुमार मिश्रा बने हैं राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के नए अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष एवं सीईओ कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, विनय कुमार त्रिपाठी। विनय कुमार त्रिपाठी रेलवे बोर्ड के नए अध्यक्ष एवं सीईओ बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं?
करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें से? ऑप्शन डी वाला, अजय त्यागी। अजय त्यागी बने हैं, इनके पहले माधवीपुरी बुच थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसमें से करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, जुल्फिकार हसन। जुल्फिकार हसन बने हैं नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के नए अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें से? करेक्ट आंसर ऑप्शन ए वाला, नितिन गुप्ता। नितिन गुप्ता नाम है इनका, ये केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के नए अध्यक्ष बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के नए सीईओ कौन बने हैं? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन सी वाला, सौरभ गर्ग। सौरभ गर्ग बने हैं भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण के नए सीईओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, gas authority of India limited के नए निदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, संदीप के गुप्ता बने हैं। Sandeep K Gupta gas authority of India limited के नए निदेशक बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के नए निदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा इसमें से करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, पुष्प कुमार जोशी। आप देख सकते हैं यहाँ पर फोटो में पुष्प कुमार जोशी बने हैं हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के नए निदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रामीण विद्युतीकरण निगम के नए निदेशक कौन बने हैं? ग्रामीण विद्युतीकरण निगम के नए निदेशक का नाम है विवेक कुमार देवांगन। याद रखिएगा, विवेक कुमार देवांगन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय पर्यटन विकास निगम के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, संबीत पात्रा। संबीत पात्रा बने हैं भारतीय पर्यटन विकास निगम के नए अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑल इंडिया लिमिटेड के नए निदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा इसमें से ऑप्शन डी वाला, संजीत रथ। संजीत रथ बने हैं ऑयल इंडिया लिमिटेड के नए निदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड के नए निदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा इसमें से ऑप्शन ए वाला, अतुल भट्ट। अतुल भट्ट बने हैं राष्ट्रीय इस्पात निगम लिमिटेड के नए निदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्वविद्यालय अनुदान अनुदान आयोग के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? यूजीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? इसमें से करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, एम जगदीश कुमार। एम जगदीश कुमार बने हैं विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के नए अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के कुलपति कौन है?
काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी वाला, शांतिश्री धूलीपुड़ी पंडित। शांतिश्री धूलीपुड़ी पंडित बनी है जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय की नई कुलपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं परीक्षण परिषद के निदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा इसमें से ऑप्शन सी वाला, दिनेश प्रसाद सकलानी। दिनेश प्रसाद सकलानी बने हैं राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं परीक्षण परिषद के निदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? सीबीएसई के नए अध्यक्ष कौन हैं? निधि छिब्बर हैं। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की नई अध्यक्ष कौन है? निधि छिब्बर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रसार भारती के नए सीईओ कौन बने हैं? करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें से? ऑप्शन डी वाला, गौरव द्विवेदी। गौरव द्विवेदी बने हैं। इनके पहले मयंक कुमार अग्रवाल थे, अब कौन बने हैं? गौरव द्विवेदी बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ये भी नए बने हैं, इनका नाम है के राजा प्रसाद रेड्डी। याद रखिएगा, के राजा प्रसाद रेड्डी बने हैं इंडियन न्यूज़पेपर सोसाइटी के नए अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में वर्तमान में इसरो के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? इसरो के नए अध्यक्ष कौन हैं? याद रखिएगा, एस सोमनाथ। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एस सोमनाथ है वर्तमान समय में इसरो के नए अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? ये क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डीआरडीओ के नए अध्यक्ष कौन हैं? समीर वी कामत हैं। नए बने हैं Samir V Kamat. Next question है, वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद के नए महानिदेशक कौन बने हैं? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, नलाथम्बी कलाईसेल्वी। याद रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद की जो नई महानिदेशक बनी है उनका नाम है नलाथम्बी कलाईसेल्वी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के नए निदेशक कौन बने हैं? इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी वाला, डॉक्टर उन्नी कृष्णन अय्यर। डॉक्टर उन्नी कृष्णन अय्यर बने हैं विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के नए निदेशक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर ऑप्शन बी वाला, ग्रेग बार्कले। ग्रेग बार्कले बने हैं अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के नए अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं?
करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन डी वाला, रॉजर बिन्नी। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नए बने हैं बीसीसीआई के नए अध्यक्ष हैं रॉजर बिन्नी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? बताइए, ये भी नए बने हैं। हॉकी इंडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दिलीप टर्की बने हैं। याद रखिएगा, दिलीप टर्की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय ओलंपिक संघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर ऑप्शन सी वाला, आदिल सुमरीवाला। आदिल सुमरीवाला बने हैं भारतीय ओलंपिक संघ के नए अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, मोहम्मद जलूद। मोहम्मद जलूद बने हैं अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ के नए अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? इसमें से करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए वाला, शेफ अहमद। शेफ अहमद हैं अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के नए अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? क्या नाम है इनका? लवलीना बोरगोहेन। लवलीना बोरगोहेन बनी है अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की नई अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवन बीमा निगम के नए प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, करेक्ट आंसर क्या होगा इसमें से थोड़ा सा गेस कीजिए। भारतीय जीवन बीमा निगम, इसके नए प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी वाला, बीसी पटनायक। बीसी पटनायक है और इसके अध्यक्ष कौन है? एम आर कुमार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्पसंख्यक मामलों के नए कैबिनेट मंत्री कौन बने हैं? क्या नाम है इनका? स्मृति ईरानी नाम है। स्मृति ईरानी बनी है अल्पसंख्यक मामलों की नई कैबिनेट मंत्री। साथ में ये महिला एवं बाल विकास मंत्री भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में नए इस्पात मंत्री कौन बने हैं? क्या नाम है इनका? ज्योतिरादित्य सिंधिया। ज्योतिरादित्य सिंधिया बने हैं वर्तमान समय में नए इस्पात मंत्री। ये साथ में नागरिक उड्डयन मंत्री भी हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन हैं? भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी वाला। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। आरबीआई के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन बने हैं? मल्लिकार्जुन खड़गे बने हैं। इनका नाम है मल्लिकार्जुन खड़गे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए, जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन है, भारत में हर घर आरओ जल वाला पहला गांव कौन सा है? ऐसा कौन सा गांव है जहां पर सुविधा कर दी गई है गांव के हर घर में आरओ का जल पहुंचाया जाएगा?
इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? चार ऑप्शन आपके पास, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको यूज़फुल लगी है, आने वाले एग्जाम के लिए हेल्पफुल लगी है, तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन आइकन पे ऑल प्रेस ज़रूर कर दें। जब भी हम वीडियो अपलोड करेंगे तो एक नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you.